असलाम अलेकुम आज मैं आपके लिए लाया हूं WhatsApp के दो न्यू अपडेट जो कि हमारे पास पहले बहुत बड़े प्रॉब्लम हुआ करते थे इन प्रॉब्लम्स की सालुशन इन दो जो आपकी न्यू अपडेट साइए इसमें आपकी स्वाल हो जाएंगी सबसे पहली जो अ इंटरनेट करके रखो हमारे अपने मोबाइल से फिर उसके बाद जब भी आपका जो है मोबाइल कनेक्ट होता है तो इंटरनेट ऑन होने की वजह से उसकी बेटरी भी जो है वो लो होती रहती है जबके हम WhatsApp सिस्टम भी उसके बावजूद हमारा मोबाइल यानी सामले आन है और इंटरनेट के साथ कनेक्टेड लोगों ने एक नया फीचर दिया है जो आप यहां पर पढ़ सकते हैं नाओ सेंड एंड डिसी मेसेजज़ विदाउट कीपिंग यूर फोन ओनलाइन आप एक बार सिर्फ अपना स्कैन जो करते हैं QR कोड वो कनेक्ट करें या मोबाइ कीपिंग यूर फोन ओनलाइन उसके बाद दीचे ही इन लोगों ने प्रोवाइट किया है कि यूज वाटसेप और अप टू फोर लिंके डिवाइसेज एंड वन फोन एड़ सेम टाइग यानि हम क्या कर सकते हैं कि वाटसेप को हम चार डिवाइसेज के साथ करने करके यान डिफरन लप्टॉप्स यान डिफरन आपके सिस्टम्स के साथ करने करके वह एक फोन के साथ एक एक टाइम हम इसको चला सकते हैं और यह बहुत बड़ी आएक फीचर है जिसको आप यूज कर सकते हो उसके बाद नीचे एक और जो सेकंड फीचर है वह यह है कि में कॉल्स रॉम डेस्टॉप विट वाटसेब फर विंडोज एविन हम कंप्यूटर से ही वाटसेब के कॉल्स कर सकते हैं तो अब यहां पर जाके इसको किलिक करेंगे तो इन लोगोंने मेक ऑपरेटिंग सिस्टम जो हम एपल डवाइस के लिए यूज करते हैं दूसरा हमारा विंड करके यूज कर सकते हो अगर आपको अपने लेट टॉप या अपने कंप्यूटर से किसी दोस्त को कॉल करना हो और वाटसेब तो आप वो भी कर सकते हैं और बिल्कुल यह एक नया फीचर है जो आप यूज कर सकते हो इन यूर वाटसेब आपके लिए फीचर बहुत मफीद रहे होंगे अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रहा है तो प्लीज सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर मारा चैनल सी यू नेक्स्ट वीडियो